हेलो एवरीवन, मैं munendra sir swami vivekanand institute से। आज हम डिस्कस करेंगे कॉम्प्लेक्स नंबर, इसका बेसिक है। तो आज सबसे पहले जो क्वेश्चन है उससे पहले मैं आपको कुछ बेसिक बताऊंगा। आपको पता है आयोटा जो है इसकी वैल्यू होती है अंडर रूट के अंदर माइनस वन, और अगर मैं इसका आयोटा स्क्वायर करूंगा तो रूट हट जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। आयोटा क्यूब की वैल्यू की बात करें तो ये आ जाएगा आपका कितना, आयोटा स्क्वायर लिख सकते हैं, इसकी वैल्यू होती है आपकी माइनस वन। तो देखो आयोटा क्यूब की वैल्यू आयोटा स्क्वायर के फॉर्मेट में और आयोटा के फॉर्म में लिख लो। तो आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन और इसकी वैल्यू आयोटा, तो ये बन जाएगा आपका माइनस का आयोटा। यानी आयोटा क्यूब जब भी आपको कहीं दिखेगा उसकी जगह पर माइनस आयोटा रख देंगे। और आयोटा फोर लिखो, आयोटा फोर की वैल्यू कितनी होती है, इसको लिख सकते हैं हम iota square into iota square, तो ये हो जाएगा आपका minus one into minus one, minus minus plus होता है। यानी आयोटा फोर की जो वैल्यू है मेरे पास वो कितनी होगी, ये होगी मेरे पास वन। यानी आयोटा में जब तक फोर नहीं आ जाता जब तक उसकी वैल्यू वन नहीं होती। यानी आयोटा जो है फोर के मल्टीपल में जब भी आएगा उसकी जगह पे हम डायरेक्ट कितना रख देंगे, वन रख देंगे। यानी ऐसी वैल्यू जो फोर से डायरेक्ट डिविजिबल हैं उनका डायरेक्ट मान कितना होगा, वन होगा। यानी फोर एट ट्वेल्व इस टाइप से, यानी आयोटा फोर, आयोटा एट, आयोटा ट्वेल्व, इन सब की वैल्यू जो है वन होगी। अब बात करते हैं अगर यही हमारे पास नीचे हो तो इसकी वैल्यू होती है मेरे पास minus iota, one upon iota square में है तो इसकी वैल्यू माइनस वन होती है, और वन अपॉन आयोटा क्यूब है तो इसकी वैल्यू आयोटा होती है। अब देखो ये आई कैसे है, तो कोई दिक्कत नहीं है। जब मेरे पास ये आयोटा है तो ऊपर नीचे आयोटा का मल्टीप्लाई कर दो, ऊपर तो आयोटा बन जाएगा, नीचे बन जाएगा आयोटा स्क्वायर, और आपको पता है आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, ठीक है। तो आयोटा अपॉन माइनस वन कितना आ गया, तो डायरेक्ट माइनस आयोटा आ गया। ऐसे यहाँ माइनस वन रख देंगे तो देखो ये आ जाएगा। ये कैसे आया, वन अपॉन आयोटा जो फोर है थ्री है, इसकी वैल्यू आप क्या करो, इसमें ऊपर नीचे आयोटा का मल्टीप्लाई कर दो तो ये बन जाएगा आयोटा अपॉन आयोटा की पावर फोर, ये हो जाएगा आपका आयोटा अपॉन वन, ये आ जाएगी आपकी आयोटा। और वन अपॉन आयोटा की पावर फोर है तो इसकी वैल्यू आपके पास पता है वन होती है, तो वन का किसी में भी डिवाइड करो वन ही होता है, ठीक है। चलिए आपको जो वैल्यू याद रखनी है वो ये ये रखनी है वैल्यू, और ये आपको एक ही वैल्यू याद रखनी है। इन दोनों में ही सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। चलिए क्वेश्चन दे रखा है आपका आयोटा की पावर 57 प्लस वन अपॉन आयोटा की पावर 125, तो इसमें हमें फोर का डिवाइड करना है, यानी फोर का जितनी बार कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा उसकी वैल्यू वन होगी, बाकी जो बचा हुआ है वो रह जाएगा। तो फोर का जैसे ही मैं डिवाइड करूंगा तो ये मेरे पास बनेगा फोर वन, ये आ जाएगा सिक्सटीन, तो यहाँ पर बचेगा वन। यानी आयोटा में जो पावर दे रखी है उसमें फोर का डिवाइड करने पर जो रिमाइंडर है वो मेरे पास वन है, तो वही लिख दूंगा आयोटा की पावर वन। अब आ जाओ यहाँ पर वन अपॉन आयोटा की पावर वन ट्वेंटी फाइव में मैं फोर का डिवाइड करूंगा तो फोर का करेंगे ट्वेल्व में थ्री टाइम्स और ये हो जाएगा फाइव वन, तो ये यहाँ पर भी वन बचेगा। तो ये हो गया आपका आयोटा की पावर वन को आयोटा ही लिखते हैं और ये आ जाएगा आपका वन अपॉन आयोटा। आपको पता है वन अपॉन आयोटा को क्या लिखते हैं, अभी बताया मैंने माइनस का आयोटा, तो ये हो जाएगा माइनस का आयोटा। तो ये हो गया आपका आयोटा प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो ये कितना हो गया, आयोटा से आयोटा कैंसिल हो गया जीरो, तो इसका जो आंसर है वो आ जाएगा आपका जीरो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू जो है ये आपका मल्टीपल के ऊपर ही है, जो फोर का मल्टीपल है। तो देखो वन प्लस माइनस आयोटा जो है इसकी जो power four n plus three है, ये नीचे नहीं है मल्टीप्लाई में, पावर में है ये। तो सबसे पहले देखो इसको आप ऐसे लिखो, माइनस वन जो है आयोटा के लिए इसको ऐसे लिख लो, मल्टीप्लाई में माइनस आयोटा की पावर थ्री, और ये जो लास्ट वाला पार्ट है उसको हम बाद में सॉल्व करेंगे, पहले इसको देखो। जब आपको पता है कि कोई भी आयोटा जो है उसका फोर का जो मल्टीपल होगा उसकी वैल्यू वन होगी। अब माइनस साइन है, माइनस साइन भी तो फोर बार मल्टीप्लाई हो रहा है, तो देखो माइनस साइन जब इवन पावर में हो यानी टू फोर सिक्स, उसकी वैल्यू पॉजिटिव ही आती है, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसके पूरे की वैल्यू आ जाएगी वन इंटू आयोटा जो माइनस का है इसके ऊपर पावर कितनी है, थ्री है। तो आपको पता है कि माइनस साइन के ऊपर अगर पावर ऑड नंबर है तो माइनस साइन बाहर आ जाता है, तो इसको तो लिख दो बाहर, और यहाँ बचेगा सिर्फ आयोटा की पावर थ्री। तो ये हो जाएगा आपका वन माइनस आयोटा की पावर थ्री। और अभी मैंने बताया आयोटा की पावर थ्री की जो वैल्यू है उसकी वैल्यू होती है माइनस का आयोटा, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस। तो जब मैंने इसको अंदर वाली वैल्यू को सॉल्व किया तो मुझे मिला वन प्लस आयोटा। तो क्या मिला, वन प्लस आयोटा, और बाहर है मल्टीप्लाई में वन माइनस आयोटा। बस सॉल्व कर लो, ये प्लस में है ये माइनस में है, तो वन का स्क्वायर माइनस आयोटा का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन होता है, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो आंसर आपका टू आ जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर टू है, इसका आंसर ए है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इसमें बोला है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, माइनस वन और माइनस आयोटा है, इसकी जो वैल्यू है उसके ऊपर है पावर हंड्रेड। तो सबसे पहले ये देखो, क्या आप इसको हंड्रेड बार मल्टीप्लाई करेंगे? नहीं। तो क्यों ना मैं इसको कुछ ये तरीका देखूं कि जिससे ये मुझे पावर से कोई फर्क नहीं पड़े। तो आपको पता है पावर का जो है वो सिर्फ एक ही केस में फर्क नहीं पड़ता है, जब मेरे पास ये पोलर फॉर्म में हो। और आपको पता है कि पोलर फॉर्म के लिए मुझे सबसे पहले निकालना पड़ेगा आर, आर मतलब मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड निकालने के लिए सबसे पहले इसको ऐसे लिखो, तो z इक्वल्स टू इसको ऐसे ले लो, रूट टू का दोनों में अलग से डिवाइड कर दो, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, minus one upon root two का स्क्वायर प्लस आयोटा का कॉफिशिएंट भी कितना है, माइनस का one upon root two square, और इसका ले लेंगे कितना, स्क्वायर रूट कितना आ जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका वन अपॉन रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो वन अपॉन टू, यहाँ भी करेंगे तो वन अपॉन टू। तो ध्यान से देखो ये कितना हो गया, वन अपॉन टू और वन अपॉन टू दोनों को ऐड करेंगे तो वन आ जाएगा, वन का स्क्वायर रूट वन होता है। तो मेरे पास आर की वैल्यू आ गई वन। तो देखो अब मुझे इसका निकालना है एंगल थीटा। तो आपको पता है जब दोनों ही नेगेटिव में हो तो इसका मतलब ये है कि ये जो है वो कौन से क्वाड्रेंट में है, थर्ड में है। ये हो जाएगा आपका कितना, माइनस का pi plus tan inverse B upon A. B कितना है, वन अपॉन रूट टू है, ए बी कितना है, वन अपॉन रूट टू है। ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे तो माइनस का पाई कितना बचेगा, प्लस दोनों कट गए तो टेन इनवर्स वन होता है पाई बाई फोर, ये आ जाएगा आपका माइनस का थ्री पाई अपॉन फोर। ये आपकी थीटा की वैल्यू आ गई। तो अब मैं इसको लिख सकता हूं z equals to R E की पावर आयोटा थीटा, और आर कितना है, वन है, और ई की पावर आयोटा थीटा की वैल्यू कितनी है, माइनस का थ्री पाई अपॉन फोर, और इस पूरे के ऊपर पावर लगी है हंड्रेड। ठीक है, तो देखो ध्यान से हंड्रेड की वैल्यू कितनी है, हंड्रेड जब वन के साथ पावर में लगेगा तो वन ही रहेगा, तो ये आ जाएगा ई की power minus three pi by four upon into hundred, four से इसको काट दो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो ये बन गया आपका ई की power iota seventy five pi और आगे माइनस साइन। अब देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ कॉस थीटा की जगह पर एंगल आ जाएगा मेरे पास कितना है, माइनस का seventy five pi plus iota sine कितना, माइनस का सेवेंटी फाइव पाई। तो देखो सेवेंटी फाइव जो है वो पाई के मल्टीपल में है, तो देखो कॉस के अंदर जो भी पाई के मल्टीपल में है उसकी वैल्यू देखो, तो सबसे पहले जो कॉस है वहां से माइनस साइन तो चला जाएगा, यहां से देखो आयोटा साइन, यहां से जो माइनस साइन है साइन में वो बाहर आ जाएगा, तो यहां से जो माइनस साइन था उसको मैं जब बाहर लूंगा तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका cos seventy five pi minus iota sine seventy five pi. अब देखो सेवेंटी फाइव जो है एक ऑड नंबर है, कैसा नंबर है, ऑड नंबर है सेवेंटी फाइव। ऑड नंबर क्या होते हैं ये आप जानते ही हैं, जिनमें टू का परफेक्ट डिवाइड नहीं होता है। तो देखो अगर मैं कॉस पाई की बात करूं तो ये वैल्यू मुझे माइनस का वन देता है, और साइन पाई की वैल्यू की बात करूं तो ये मुझे जीरो देता है। ऐसे ही ऑड नंबर और क्या होगा, वन के बाद थ्री होगा। अगर कॉस थ्री पाई की बात करूंगा तो ये भी मुझे माइनस वन देगा, और साइन थ्री पाई की बात करूंगा तो ये भी मुझे जीरो देगा। इसका मतलब कॉस सेवेंटी फाइव है ये कितना देगा, ये देगा मुझे माइनस का वन, और माइनस आयोटा, ये कितना देगा जीरो, तो ये आ जाएगा आपका माइनस वन माइनस जीरो, तो इस पूरे की वैल्यू जो है माइनस वन आ जाएगी। तो क्या है आपका आंसर, तो इसका आंसर है डी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखो। क्वेश्चन फोर में बोला है the value of minus iota, इसके ऊपर पावर है माइनस की वन वन सेवन। तो वही फोर का पहले तो इसमें डिवाइड करो और जो रिमाइंडर होगा उसको हम नीचे लिख लेंगे, तो कितना आ जाएगा, जब मैं इसमें फोर का डिवाइड करूंगा तो ये आ जाएगा आपका थ्री थर्टी सेवन और ये नाइन वन, तो ये बचेगा आपका मेरे पास माइनस का वन। तो देखो माइनस आयोटा के ऊपर अगर कोई भी पावर माइनस में है, इसका मतलब ये है कि इसको मैं नीचे लिख सकता हूँ, क्योंकि ये आप जानते हैं कि अगर मेरे पास x की पावर माइनस एन है तो इसको लिख सकता हूँ x की पावर n, यानी नीचे है तो उसको ऊपर लगाएंगे तो माइनस में जाएगा, अगर ऊपर को नीचे लाएंगे तो माइनस आएगा। तो इसको लिख सकता हूँ माइनस आयोटा जो है इसको पूरे को उठा के वन अपॉन में ले आओ, तो ये बन जाएगा आपका वन अपॉन माइनस का आयोटा। अब माइनस को ऊपर भेज दो, आयोटा रह गया। अब इसको रेशनलाइज कर दो, आयोटा का जब मैं ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करूंगा तो ऊपर हो जाएगा माइनस का आयोटा, नीचे हो गया आयोटा स्क्वायर। और आपको पता है आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो सिर्फ आंसर आ जाएगा आयोटा। तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, चलिए आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है the value of the expression iota की पावर फाइव नाइन्टी टू। तो देखो ध्यान से, फाइव नाइन्टी टू और आयोटा की पावर फाइव नाइन्टी, आयोटा की पावर फाइव एट्टी एट, आयोटा की पावर फाइव एट फोर। नीचे दे रखा है आयोटा की पावर फाइव एट्टी टू, आयोटा की पावर फाइव एट्टी, आयोटा की पावर फाइव सेवन एट, आयोटा की पावर फाइव सेवन सिक्स और आयोटा की पावर फाइव सेवन फोर। अगर आप लोग ध्यान से देखें तो इन सब में जो वैल्यू दे रखी है वो मेरे पास टू के इंक्रीजिंग में है, यानी सब में जो वैल्यू बढ़ रही है वो टू टू है। यहाँ एट्टी फोर था तो एट्टी सिक्स, एट्टी एट, फिर नाइन्टी या नाइन्टी टू। यहाँ पे भी देखो सेवेंटी फोर के बाद सिक्स, सेवेंटी एट, फिर उसके बाद एट्टी, यानी इन सब में टू टू का डिफरेंस है। तो यहाँ से सबसे जो छोटी वैल्यू है वो कितनी है, आयोटा की पावर फाइव फोर्टी एट। तो इसको कॉमन ले लो ऊपर से, जब मैं यहाँ से एट्टी फोर कॉमन लूंगा तो ये कितने ज़्यादा हैं, एट हैं, तो यहाँ बचेगा मेरे पास आयोटा की पावर एट। यहाँ कितने ज़्यादा हैं, ये सिक्स हैं, तो आयोटा की पावर सिक्स। यहाँ कितने हैं, आयोटा की पावर फोर, और यहाँ कितना है, आयोटा स्क्वायर। और फिर लास्ट में जब कोई भी वैल्यू खुद कॉमन आती है तो वहाँ वन बचेगा और ये फाइव एट्टी फोर आगे आ जाएगा आयोटा की पावर में। ऐसे ही नीचे देखो इसमें हाईएस्ट कितना है, तो इसमें से मैं आयोटा की पावर 574 कॉमन लूंगा तो यहाँ पर कितना बचेगा, यहाँ पर 74 जब माइनस करेंगे 82 में से तो आयोटा की पावर 8, आयोटा की पावर 6, आयोटा की पावर 4, आयोटा का स्क्वायर प्लस जब कोई भी पूरा नंबर खुद कॉमन आता है तो 1 बचेगा। ध्यान से देखो ऊपर वाला और नीचे वाले दोनों ब्रैकेट एक जैसे हैं, कट जाएंगे, क्या बचेगा, आयोटा की पावर 584 और नीचे है आयोटा की पावर 574। बस सॉल्व कर लो। आयोटा की पावर 584 में से अगर मैं 74 माइनस करूंगा तो कितना बचेगा, खाली आयोटा की पावर 10। और आपको पता है आयोटा की पावर 10 में अगर मैं 4 का डिवाइड करूंगा तो कितनी बार जाएगा, दो बार, और दो बचेगा, यानी आयोटा की पावर 8 और 2, तो आयोटा स्क्वायर बचेगा और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन। तो इस पूरे को सॉल्व करके मेरे पास आंसर आ जाएगा माइनस का वन। ठीक है, कोई प्रॉब्लम? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.